Hey guys, welcome back to our YouTube channel The Info Ocean में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। खाटू श्याम जी का नाम हम सबने सुना है। हम सब में से कई लोग उनके दर्शन के लिए उनके प्रसिद्ध मंदिर भी अवश्य गए होंगे। खाटू श्याम को भगवान श्री कृष्ण के कलयुगी अवतार के स्वरूप में जाना जाता है। ऐसा कहे जाने के पीछे एक प्राचीन कथा मौजूद है, जिसका संबंध महाभारत से है। खाटू श्याम का असल नाम बर्बरीक है। बर्बरीक भीम के पुत्र घटोत्कच और अहलावती के पुत्र थे। बात इस समय की है जब महाभारत का युद्ध प्रारंभ होने वाला था। क्योंकि भगवान श्री कृष्ण पांडव पक्ष में थे, इसीलिए ये निश्चित था कि पांडव पक्ष ही विजयी होगा। भले ही कौरव पक्ष के पास सैन्य बल अधिक था, परंतु वे पांडव पक्ष के सामने नहीं टिक पा रहा था। श्री कृष्ण का पांडव पक्ष में होना कौरव पक्ष को कमजोर बना रहा था। इस समय इस युद्ध में बर्बरीक ने भी शामिल होने की इच्छा जताई। उन्होंने अपनी माता को एक वचन दिया था कि युद्ध में जो भी पक्ष कमजोर होगा वे उन्हीं के तरफ से युद्ध लड़ेंगे। श्री कृष्ण और पांडवों के सामने कौरव पक्ष निर्बल था। इस कारण से संभवतः बर्बरीक उन्हीं की ओर से युद्ध लड़ने वाले थे। बर्बरीक की सबसे बड़ी शक्ति उनके प्राप्त किए गए तीन बाण थे, जो कि उनको महादेव की प्रसन्नता के कारण मिले थे। वे अपने एक ही बाण से सारी शत्रु सेना का विनाश कर सकते थे। इस समय जब भगवान श्री कृष्ण को बर्बरीक की योजना के बारे में पता चला तो वे ब्राह्मण का वेश धारण करके बर्बरीक के पास जा पहुंचे। श्री कृष्ण ने बर्बरीक से पूछा कि तुम कौन हो और कहाँ जा रहे हो? तब बर्बरीक ने कहा कि मैं कुरुक्षेत्र जा रहा हूँ और उसी सेना की ओर से लड़ूंगा जो कमजोर होगी। मैं अपने एक ही बाण से सामने वाली शत्रु सेना को पराजित कर दूंगा। तब श्री कृष्ण ने बर्बरीक की परीक्षा लेते हुए कहा कि मैं नहीं मानता कि तुम्हारा एक बाण इतना प्रलयंकारी हो सकता है। श्री कृष्ण और बर्बरीक पीपल के पेड़ के नीचे खड़े हुए थे। बर्बरीक ने अपने एक ही बाण से उस पीपल के पेड़ के सारे पत्तों में छेद कर दिया। इस समय श्री कृष्ण ने एक पत्ता अपने पैरों के नीचे छिपा दिया। इस कारण से बर्बरीक का बाण श्री कृष्ण के पैरों के आसपास चक्कर लगाने लगा। श्री कृष्ण बर्बरीक की क्षमता जानकर खुश हुए, लेकिन वे उसे युद्ध में भाग लेने से रोकना चाहते थे। इस कारण से उन्होंने बर्बरीक से कहा कि मैं ब्राह्मण हूँ और तुमसे दान की अपेक्षा रखता हूँ। श्री कृष्ण ने बर्बरीक से दान में उनका मस्तक मांग लिया। जैसे ही श्री कृष्ण ने मस्तक का दान मांगा, बर्बरीक समझ गए कि ये कोई ब्राह्मण नहीं बल्कि कोई और ही है। बर्बरीक ने श्री कृष्ण को पहचान लिया और उनसे विनती की कि वे महाभारत का संपूर्ण युद्ध देखने की उनको आज्ञा दे।
जिसके बाद बर्बरीक ने अपना शीश काट कर श्री कृष्ण को अर्पण किया और इस शीश को श्री कृष्ण ने अमृत से सींच दिया। जिसके बाद श्री कृष्ण ने बर्बरीक के शीश को एक ऊंचे टीले पर स्थापित करवाया, जहां पर बर्बरीक संपूर्ण महाभारत को स्पष्ट रूप से देख सकते थे। बर्बरीक की बलिदान की भावना को देखकर श्री कृष्ण ने बर्बरीक को कलयुग में स्वयं के नाम से पूजित होने का वर दिया। इस कारण से बर्बरीक फिलहाल खाटू श्याम के नाम से पूजे जाते हैं। कहा जाता है कि जहां पर श्री कृष्ण ने उनका शीश रखवाया था, उस स्थान का नाम खाटू है। इसीलिए श्याम नाम से पूजे जाने वाले बर्बरीक खाटू श्याम के नाम से जाने जाते हैं। आज के इस वीडियो में हमने बर्बरीक की खाटू श्याम बनने की कथा सुनाई। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग और knowledgeable वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल The Info Ocean को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.